हेलो दोस्तों, Paisanomics में आपका स्वागत है और आज के वीडियो में हम देखेंगे कि Upstox में जो है कौन से कौन से ऑर्डर के टाइप्स अवेलेबल है। तो ऑल, इसमें जो ऑल order types है वो हम देखेंगे और इसके बेनिफिट्स क्या है वो भी हम देखेंगे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो इसके पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहाँ पे मैंने जो इंटरफेस लॉगिन किया है ये Upstox का मोबाइल ऐप है। ओके, तो Upstox में भी पेपरलेस अकाउंट आप कैसे ओपन करें इसकी लिंक भी मैंने नीचे जो है डिस्क्रिप्शन में मेंशन की है, तो आप इजीली वहाँ से अकाउंट ओपन कर सकते हैं। जब ऑल ऑर्डर टाइप की इंफॉर्मेशन आपको चाहिए होती है तो सबसे पहले आपको जब ये आप इंटरफेस लॉगिन करते हो तो आप कोई भी स्टॉक के ऊपर अगर आप क्लिक करेंगे तो आपको वहाँ पे देखिए मैं अभी रिलायंस पे क्लिक कर रहा हूँ, तो इस तरीके से आपको मार्केट डेप्थ का इंटरफेस खुलता है और नीचे बाय एंड सेलिंग ऑप्शन यहाँ पे आते हैं। तो अगर आप बाय ग्रीन ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो आपको और एक नया इंटरफेस खुलता है और जो इम्पोर्टेंट पार्ट हमारे लिए है वो है ये ऑर्डर टाइप का। ओके, ये ऑर्डर टाइप बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे समझने के लिए, क्योंकि यही ऑर्डर टाइप के ऊपर काफ़ी सारे ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी डिपेंड भी होती है। तो सबसे पहले आपको ये ऑर्डर टाइप से फैमिलियर होना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो अभी यहाँ पे जो रिलायंस है, ठीक है, रिलायंस को मैंने सिलेक्ट किया हुआ है और जो ऑर्डर टाइप पहले हम समझेंगे ये है पहले मार्केट ऑर्डर। ठीक है, तो मार्केट ऑर्डर क्या है वो पहले मैं आपको समझा देता हूँ। मार्केट ऑर्डर मतलब जो करंट मार्केट प्राइस है, आपको हमेशा एल टी पी और सी एम पी ये टर्म्स मार्केट सुनने में आएगी मार्केट्स में। तो एल टी पी मतलब last trading price, C M P मतलब करंट मार्केट प्राइस जो आपको यहाँ पे रिफ्लेक्ट होते हुए दिख रही है। ओके, तो इसे कहते हैं मार्केट ऑर्डर। मतलब क्या कि मार्केट ऑर्डर में जब प्लेस करूंगा, जो अभी ये रेट चल रहा है 1948 वाला, इसके नियर अबाउट मेरा जो है ट्रेड एग्जीक्यूट हो जाएगा। ओके, मे बी एक रुपया ऊपर होगा, मे बी एक रुपया डाउन होगा, लेकिन इसके नियर अबाउट ये वहाँ पे एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो चलिए मैं आपको अभी एक पर्टिकुलर एक ऑर्डर प्लेस करके दिखाता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे जो सिंप्लिसिटी की जगह मैं इसको कर देता हूँ एक, ओके, इसको ऐसे ही रखते हैं। एक क्वांटिटी बाय करूँगा मार्केट में इंट्राडे के लिए तो टू थर्टी फोर रुपीज़ लगेगा। ठीक है, तो यहाँ पे जो ऑर्डर है वो दूसरे स्टॉक में प्लेस करते हैं। ठीक है, एक छोटे स्टॉक में प्लेस करेंगे, एस बी आई में प्लेस करेंगे, टू एटी वन है एस बी आई, बाय में जाएंगे यहाँ पे और यहाँ पे नॉर्मल सिंपल ऑर्डर और ये मार्केट करके अभी देखिए एस बी आई का रेट जो है टू एटी वन फोर्टी चल रहा है, इसके नियर अबाउट में बाय करूँगा, मार्केट रेट में इंट्राडे ऑर्डर है। तो जस्ट मुझे अभी जस्ट रिव्यू करके इसको कर देना है कंफर्म। तो यहाँ पे रिव्यू होगा, फिर आपको कंफर्मेशन पूछा जाएगा, वन क्वांटिटी बाय करनी है ओके, रिव्यू में पूछा जाएगा एक क्वांटिटी में बाय कर रहा हूँ एस बी I की इंट्राडे के लिए है, मार्केट में बाय कर रहा हूँ, तो ये आपको ऑर्डर कंफर्मेशन है यहाँ पे, ठीक है। बस इसको क्लिक कर देना है बाय के ऊपर। जैसे बाय पे क्लिक करूँगा तो देखिए यहाँ पे जो क्लोज ऑर्डर का यहाँ पे ऑप्शन दिया है, इसमें ये आपका हो गया कंप्लीटेड ऑर्डर। देखिए टू एट्टी वन फोर्टी में ये कंप्लीट हो गया, जैसे हमने रेट देखा उसके नियर अबाउट ये ट्रेड हो गया, ठीक है। वैसे अगर आप इसको सेल करना चाहते हो तो कुछ बड़ी बात नहीं है, आप इसको वापस सिलेक्ट कर देना है और यहाँ पे जो है देखिए पूरी डिटेल्स मिलेगी आपको जो ऑर्डर आपने डाला हुआ है। देखिए यहाँ पे two eighty one forty five जो अभी रेट चल रहा है, ये करंट रेट चल रहा है, आपने टू एट्टी वन फोर्टी में लिया हुआ है, तो अभी इसको आपको सेल आउट करना है। तो सेल आउट करते समय आपको जो पोर्टफोलियो है, पोर्टफोलियो ऑप्शन नीचे उसमें जा सकते हो, वहाँ पे पोजीशंस में आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप पोजीशन पे क्लिक करोगे, आपका जो एस बी I आपने अभी इंट्राडे में बाय किया है वो यहाँ पे रिफ्लेक्ट होगा। तो पंद्रह पैसा जिसमें आपको प्रॉफिट हो रहा है, अभी जो भी प्लस माइनस हो रहा है उसमें पंद्रह बीस पैसे का, इसको सेल करेंगे तो एस बी I में यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे स्क्वायर ऑफ पे क्लिक करेंगे और स्क्वायर ऑफ पे क्लिक करने के बाद वापस मार्केट ऑप्शन आपको सेल ऑर्डर में पूछेगा। अभी ये सेल ऑर्डर है पूरी तरीके से, यहाँ पे आपको रेड आ रहा है, मतलब ये पूरी तरीके से सेल ऑर्डर है। तो अभी मैं यहाँ पे अगर स्क्वायर ऑफ कर दूंगा, मतलब यहाँ पे जस्ट मार्केट ऑप्शन सिलेक्ट करूंगा, यहाँ पे ऑलरेडी है बाय डिफॉल्ट क्योंकि मैंने स्क्वायर ऑफ किया हुआ है। तो वहाँ पे मार्केट पे अगर मैं यहाँ पे रिव्यू पे क्लिक कर देता हूँ तो ये मेरा ऑर्डर मार्केट में सबमिट हो जाएगा। देखिए मार्केट कंफर्मेशन पूछ रहा है, ये सेल कर देना है। तो ये हो गया मेरा पूरा ऑर्डर क्लोज, जो अभी एग्जीक्यूट हुआ two eighty one thirty five पैसे में, मतलब पाँच पैसा लॉस में ये मेरा पे एग्जिट हो चुका है। ओके, तो यहाँ पे अगर आप क्लोज ऑर्डर पे भी चेक करोगे तो यहाँ पे भी वो कंफर्मेशन आपको मिलेगा, या फिर आप पोर्टफोलियो में चेक करेंगे तो आपको देखिए यहाँ पे कोई क्वांटिटी आपकी आउटस्टैंडिंग नहीं है, जीरो है, और बाय सेल करके आपको पाँच पैसे का यहाँ पे हो रहा है नुकसान। तो इस तरीके से आपको ये इंट्राडे ट्रेड मार्केट ऑर्डर में आपको प्लेस करना है। सेकेंड चेक करेंगे, वापस वॉच लिस्ट में जाना है, हम करेंगे अभी एस बी I को ही क्लिक करेंगे यहाँ पे और वापस बाय करेंगे इसको। अभी जब इसको बाय करेंगे तो ये जो ऑर्डर टाइप है इसको हम चेक कर चेंज करके इसको लिमिट ऑर्डर करेंगे। लिमिट ऑर्डर मतलब क्या, मुझे एक क्वांटिटी रिलायंस एस बी I की बाय तो करनी है, लेकिन मार्केट रेट में नहीं करनी है। मुझे दिख रहा है कि मार्केट अगर नीचे आ रहा है, जैसे अभी ये चल रहा है one point thirty four percent minus में एस बी I quote कर रहा है, तो मैं नीचे टू सेवेंटी में बाय करना चाहता हूँ। तो टू सेवेंटी में अगर मैंने ये ऑर्डर डाल दिया तो यहाँ पे ये ऑर्डर लिमिट ऑर्डर में जाएगा, ठीक है। तो लिमिट ऑर्डर मतलब क्या कि ये ऑर्डर जो मैंने प्लीज प्लेस की है, ये ऑर्डर पूरे एक दिन के लिए यहाँ पे पेंडिंग होगी। यस दोस्तों, ये देखिए ओपन ऑर्डर में आपको दिखेगा एस बी I, ये मैंने जो डाला टू सेवेंटी में लेने के लिए, इसकी जो वैलिडिटी है ये होगी थ्री थर्टी तक।
ओके, ये साढ़े तीन बजे तक ही वैलिड होगी, अदरवाइज ये कैंसिल हो जाएगा। अगर रेट ये आ गया तो ये एग्जीक्यूट होगा, अदरवाइज ये एग्जीक्यूट नहीं होगा। अगर ये एग्जीक्यूट हो गया तो यहाँ से ये हट जाएगा ऑर्डर और ये चला जाएगा क्लोज ऑर्डर में। ओके, मतलब ये ऑर्डर एग्जीक्यूट हो चुका है। तो इस तरीके से जो लिमिट ऑर्डर है आपको प्लेस करना है। जैसे मैंने अभी बाय का किया है, जैसे आप सेल भी सेल भी कर सकते हो। जैसे मेरे पोर्टफोलियो में शेयर्स है, देखिए अभी मैं पोर्टफोलियो एक छोटा सा शेयर लेके रखा है मैंने। जैसे एस बी आई मैंने यहाँ पे होल्डिंग में है मेरे, सॉरी पी एफ सी है, तो एक सौ हंड्रेड एंड फोर्टीन चल रहा है। तो मुझे इसको सेल ऑर्डर रखना है तो ये सेल ऑर्डर में मैं रख सकता हूँ। यस, मैं एन एस सी में इसे बेचना चाहता हूँ और मुझे ये जो है मार्केट ऑर्डर नहीं रखना है, इसे लिमिट ऑर्डर रखना है। लिमिट ऑर्डर पे मुझे इसको बेचना है जैसे कि हंड्रेड एंड थर्टी रुपीज़ में। ओके, तो इस तरीके से डिलीवरी ऑर्डर है क्योंकि मैं होल्डिंग बेच रहा हूँ, यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट डिलीवरी आ जाएगा। बस इसको कर देना है आपको ओके। रिव्यू पे क्लिक करेंगे, ये जो ऑर्डर है सबमिट हो जाता है। तो इस तरीके से दोस्तों ये जो है आप आपके डिलीवरी से जो शेयर्स है आप बेच सकते हो। अभी नेक्स्ट जो ऑप्शन आता है जहाँ पे हम एस बी आई बाय करेंगे, ठीक है, वो ऑर्डर टाइप आता है एस एल, ठीक है, लिमिट की जगह आपका आता है S L limit order. S L limit order मतलब क्या? एस एल लिमिट ऑर्डर मतलब मैं जब कोई स्टॉक बाय करता हूँ, अभी ये दो इसमें प्राइजेस आती है, एक होता है बाय साइड और एक होती है सेल साइड। ओके, ये समझ लीजिए। तो पहले हम बाय साइड का समझ लेंगे तो सेल साइड का आपको ऑटोमेटिकली समझ में आएगा। तो जब आप बाय करोगे कोई स्टॉक पर्टिकुलरली जो हम एस एल लिमिट में कर रहे हैं, तो बाय करते समय आपको दो प्राइस पूछी जाती है, बाइंग प्राइस और ट्रिगर प्राइस। तो याद रखिए हमेशा बाय करते समय ये जो ट्रिगर प्राइस होती है, ठीक है, ये ट्रिगर प्राइस हमेशा ग्रेटर देन होनी चाहिए बाइंग प्राइस। ओके, ये भी मैं आपको अभी इसका डेमो दिखाता हूँ। जैसे अभी two eighty one point ten rupees का रेट चल रहा है एस बी आई का, और मैं इसको एस एल लिमिट में डाल रहा हूँ, एक क्वांटिटी में इसको बाय करना चाहूँगा। तो यहाँ पे मुझे ट्रिगर प्राइस डालनी है कि अगर टू अगर टू एट्टी वन ट्वेंटी पैसे का रेट आता है तो ये मैक्सिमम टू एट्टी वन फिफ्टी पैसे तक बाय हो जाना चाहिए। अगर बीच में कोई रेट है तो भी मुझे आ गया तो भी बेटर है। देखिए अभी जंप मार रहा है rate, two eighty one thirty five हो गया, तो मैं इसको अभी चेंज कर देता हूँ, इसको कर देता हूँ टू एटी टू अगर आता है तो टू एटी टू फिफ्टी तक मैं इसको बाय करूँगा और मुझे इंट्राडे बाय करना है, दैट्स इट. बस मैंने इसको अभी इसको क्लिक कर देना है रिव्यू के ऊपर, एस एल लिमिट डाल दिया है टू एटी टू अगर रेट आता है तो टू एटी टू फिफ्टी में लेना है, मतलब ऊपर जब स्टॉक आएगा, अगर मेरा जो रेट है अपसाइड आने वाला है तो ये ट्रिगर मुझे काम में आता है। तो देखिए यहाँ पे टू एटी टू फिफ्टी में ये अपना जो ऑर्डर है ट्रिगर यहाँ पे पेंडिंग है, ठीक है। तो इस तरीके से इसको आप मॉडिफाई भी कर सकते हो। तो हमने अभी जो ऑर्डर डाला है ये एस एल एम का ऑर्डर डाला है, एस बी आई में एस एल एम का एसएल लिमिट का ऑर्डर डाला। एसएल लिमिट जिसमें क्या होता है कि अगर मेरा ये two eighty one S B I जो है ये 282 आता है, यहाँ पे 282 जैसे ही ट्रिगर होगा एलटीपी, इसकी जो एलटीपी है जैसे ही 282 यहाँ पे आ जाएगी, सेम उसी समय मेरा जो ऑर्डर है ये एग्जीक्यूट हो जाएगा। वैसे ही आप सेलिंग का भी कर सकते हो, मतलब वहाँ पे आप stop-loss जैसे कहते हैं कि हमने बाय कर लिया और हमें stop-loss लगाना है, ओके, तो वहाँ पे भी आप क्या, या फिर आपके पास डिलीवरी पड़ी है कोई स्टॉक की, उसका आप सेल ऑर्डर लगाना चाहते हो, वो भी आप कर सकते हो, या फिर इंट्राडे सेल ऑर्डर भी आप रख सकते हो। तो यहाँ पे देखिए एसबीआई का मैं इंट्राडे के लिए आपको ऑर्डर डाल के दिखाता हूँ। तो ये सेल ऑप्शन पे मैंने क्लिक किया और यहाँ पे सेल लिमिट है, एक क्वांटिटी है, ठीक है। और मुझे इसको अगर शॉर्ट सेल करना है तो अभी यहाँ पे एक और चीज़ ध्यान रखना है आपको। तो जैसे अभी हमने बाय में देखा कि बाय करते समय हमने ट्रिगर प्राइस जो है ये छोटी रखी थी और सेलिंग प्राइस, बाइंग प्राइस बड़ी थी। ऐसे यहाँ पे उल्टा करना है, ट्रिगर प्राइस ये रहेगी बड़ी और सेलिंग प्राइस रहेगी ये छोटी, ओके। तो इस तरीके से आपको प्राइस डालनी है। जैसे मुझे अगर इसमें stop-loss लगाना है, अगर मेरा अगर ये बाय हो जाता है तो एक क्वांटिटी में बेचना चाहूँगा, stop-loss जो है 280 में, अगर 280 ट्रिगर होता है तो मेरा 279.50 तक ये पोजीशन स्क्वायर ऑफ हो जाना चाहिए। और ये इंट्राडे ट्रेड है तो मैं इंट्राडे शॉर्ट सेल के लिए भी इसको रख सकता हूँ। देखिए बस इसको रिव्यू कर दो एक बार, जैसे आपको रिव्यू में दिखेगा लिमिट प्राइस दिख गई, ट्रिगर प्राइस पहले 280 आएगा, मतलब जब मार्केट करेक्ट होगा तो यहाँ से इसके बिटवीन मेरा ऑर्डर जो है एग्जीक्यूट होगा। बस इंट्राडे ट्रेड है, इसको सेल में कर देना है, बस दैट्स इट. ये देखिए ओपन विंडो में आपको ये दिखेगा एसबीआई का मेरा जो अभी जो हमने विंडो प्लेस किया ऑर्डर, ये पूरी तरीके से पेंडिंग है। 280 आएगा तो 279.50 तक ये ऑर्डर वहाँ पे एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने जो सीखा वो था कि ट्रिगर प्राइस और लिमिट प्राइस, ये दोनों प्राइस आपको चेंज करना बहुत ज़रूरी है। आप इसमें मॉडिफिकेशन भी कर सकते हो आपको, लेकिन सबसे पहले ध्यान रखिए अगर आप stop-loss लग रहे, लगाते हो तो स्ट्रिक्टली stop-loss फॉलो करिए, ओके। मैं रिक्वेस्ट करूंगा मॉडिफिकेशन मत करिए, ओके। हाँ, या फिर आपको कोई आ, सेल, फ्रेश सेल लेना है, फ्रेश कॉल लेना है तो आप मॉडिफाई कर सकते हो। जैसे यहाँ पे मुझे 280 की जगह अगर मैं इसको 275 में सेल करना चाहता हूँ तो फिर मुझे यहाँ पे जो है सेलिंग प्राइस चेंज करना पड़ेगा। 270, अ, जो है 73 में कर सकता हूँ कि यहाँ तक अगर प्राइस आती है 75 तक तो ये विंडो जो है ट्रिगर प्राइस हट के सेल, सेलिंग विंडो में ये चला जाएगा और देख डेढ़ मतलब डेढ़ रुपये के डिफरेंस में बीच में कहीं तो ये एग्जीक्यूट हो जाएगा। बस इसको कर देना है मॉडिफाई। तो इस प्रकार आपका जो है ये मॉडिफिकेशन भी हो गया। तो देखिए यहाँ पे भी, भी ये प्राइस चेंज हो गई। तो ये हमने तीसरा जो है टाइप देखा, पहला मार्केट देखा, फिर लिमिट देखा, अभी एसएल लिमिट देखा, अभी एसएल मार्केट भी आपको देखना है। चलो एसएल मार्केट के लिए और एक एग्जांपल लेते हैं। तो यहाँ पे आ, मैं कोई और एक स्टॉक ऐड करना चाहूँगा एसएलएम के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम ऐड करते हैं टाटा मोटर।
तो टाटा मोटर मैंने यहाँ पे ऐड किया है। तो टाटा मोटर में हम अभी क्या करेंगे, एस एल एम करेंगे। मतलब अगर मुझे इसको बाय करना है तो पहले हम टाटा मोटर में जाएंगे, ठीक है, टू एटी टू थर्टी चल रहा है, बाय ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। बाय ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो है S L, S L market करना है। मतलब अगर मुझे एक क्वांटिटी टाटा मोटर की बाय करनी है और यहाँ पे जस्ट ट्रिगर डालना है, आपको लिमिट प्राइस यहाँ पे डालने की ज़रूरत नहीं है कि अगर टू एटी फाइव आ जाता है टाटा मोटर तो मेरा जो है इंट्राडे के लिए बाय हो जाना चाहिए, दैट्स इट। बाकी खाली एक, एक ही प्राइस आपको डालना है, बाकी वो सब जो है ऑर्डर जो है वो मार्केट करके वहाँ पे ले लेता है, तो आपका काम भी यहाँ पे पूरी तरीके से आसान हो जाता है। ये रिव्यू हो गया और ये कर दिया बाय ऑर्डर। ये बाय ऑर्डर में जैसे गया, देखिए यहाँ पे पेंडिंग में है ऑर्डर मेरा, मार्केट ऑर्डर में मैंने stop-loss डाल के रखा हुआ है। यहाँ पे मेजरली हमने, अ, जो है ट्रिगर ऑलरेडी रखा हुआ है टू एटी फाइव का। टू एटी फाइव का रेट अगर आता है तो ये मेरा बाय हो जाना चाहिए। इसको भी आप मॉडिफिकेशन या कैंसलेशन यहाँ पे कर सकते हैं। वैसे ही जैसे अब stop-loss हमने लगाया, ठीक है, तो अभी देखिए मैं आपको बाय करके दिखाता हूँ और उसका stop-loss में लगा के भी दिखाता हूँ। अभी टाटा मोटर हम बाय करेंगे, शॉर्ट सेल करेंगे इसको। देखिए सेल में जाता हूँ मैं, इसको इंट्राडे में शॉर्ट सेल करेंगे एक क्वांटिटी, ठीक है। इंट्राडे में stop-loss की ज़रूरत नहीं है, इसको मार्केट में करेंगे तो ये शॉर्ट सेल हो जाएगा इंट्राडे के लिए। ये रिव्यू में गया मैं, सेल कर दिया, तो ये मेरा सेल हो चुका है टू एटी वन एटी फाइव में। अभी मैं इसको बाइंग के लिए रखूँगा, stop-loss एस एल एम लगाऊंगा, ठीक है। अभी हम जाएंगे पोर्टफोलियो में और पोजीशंस में जाएंगे, टाटा मोटर पे क्लिक करेंगे और स्क्वायर ऑफ पे क्लिक करेंगे यहाँ पे, और बस आपको कर देना है यहाँ पे मार्केट की जगह एस एल मार्केट, और कितने में स्क्वायर ऑफ करना है तो टू एटी टू फिफ्टी पैसा, बस इतना अगर आता है टू एटी टू फिफ्टी पैसा तो मेरा पोजीशन स्क्वायर ऑफ हो जाना चाहिए। मैं इसको होल्ड नहीं करना चाहता हूँ, दैट्स इट। बस ऑर्डर प्लेस हो चुका है। ओके, इसको वापस हम, अ, चेंज करेंगे। The trigger price set for your stop loss market order is invalid. Okay, हम वापस इसको डालेंगे, अ, वापस इसको प्लेस करते हैं, ठीक है। हम जाएंगे पोर्टफोलियो में और टाटा मोटर में वापस क्लिक करते हैं, स्क्वायर ऑफ में जाएंगे, ठीक है। क्वांटिटी एक, ऑर्डर टाइप सिंपल है, एस एल एट मार्केट करेंगे। कब करेंगे कि जब ये टू एटी फोर आता है तो ये बाय हो जाना चाहिए। ओके, तो stop-loss एट मार्केट है, बाइंग का stop-loss लगा रहे हैं, हमने शॉर्ट सेल किया हुआ है। ओके, तो यहाँ पे रिव्यू में डाल देता हूँ मैं, That's it. तो देखिए अभी मेरा ऑर्डर प्लेस हो चुका है और यहाँ पे टू एटी फोर का हमारा stop-loss भी यहाँ पे लग चुका है दोस्तों। तो इस तरीके से जो है पूरे order types अभी हमने देखे, जिसमें हमने जो है वापस मैं आपको दिखाता हूँ वॉच लिस्ट में टाटा मोटर देखिए यहाँ पे बाय में, और सेम जैसे अभी मैंने बाय किया वैसे आप सेल भी सेल किया वैसे बाय कर सकते हो। देखिए ये सब ऑप्शन आप हमने देखे, लिमिट मार्केट में किया जो इमेज एग्जीक्यूट होगा, लिमिट ऑर्डर जो वेट करेगा प्राइस आने के बाद ये एग्जीक्यूट होगा, एसएल लिमिट मतलब ये stop-loss है, लेकिन यहाँ पे आपको मेंशन करनी है लिमिट प्राइस और ट्रिगर प्राइस, और एसएल मार्केट में खाली आपको ट्रिगर प्राइस ही मेंशन करनी है दोस्तों। तो इतने सारे ऑर्डर टाइप यहाँ पे ऑर्डर अवेलेबल हैं। ओके, तो ये एक प्लस पॉइंट आपके लिए होता है जब आप Upstox में ट्रेडिंग करते हो। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। आज की वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए, अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा। तो थैंक यू सो मच दोस्तों, have a good day and happy trading.